दुनिया के करी देश ऐसे हैं कि जहां कानून बनाते हैं तो एक तो लीगल टर्मिनलोलोजी में कानून होता है लेकिन उसके साथ एक और कानून का रूप भी रखा जाता है जो लोग भाषा में होता है सामान्य मानवी की भाषा में होता है और दोनों मान्य होते हैं और उसके कारण सामान्य मानवी को कानूनी चीजों को समझने में न्याय के दरवाजे खटखटाने की जुरूत नहीं पड़ती है हम कोशिश कर रहे हैं कि आने वाले दिनों में हमारे एक देश में भी कानून एक पूरी तरह लीगल टर्मिनलोजी हो लेकिन साथ साथ वही बात सामानिय व्यक्ति की समझ में आए उस भासा में और वो भी दोनों एक साथ एसमली में या पार्लमेंट में पारिद हो ताकि आगे चल करके सामानिय मानवी उसके आधार पर अपनी बात रख सकता है दुनिया के कई देशों में ये परंपरा है अभी मैंने एक टोली बनाई है वो उसका अध्यन कर रही है साथियों हमारे देश में आज भी हाई कोर्ट और सुप्रिन कोर्ट की सारी कारवाही इंगलिश में होती है और मुझे अच्छा लगा सीजे आई ने स्वैम ने इस विशे को सपर्ष किया तो कल अख़बारों को पॉजिटिव खबर का अफसर तो मिलेगा अगर उठा ले तो लेगे उसके लिए बहुत इंतजार करना पड़ेगा साथिये एक बड़ी आबाजित को न्याई प्रक्रिया से लेकर फैसलों तक को समझना मुश्किल होता है हमें इस वबस्ता को सरल और आम जंता के लिए एक ग्राही बनाने की जरूत है हमें कोर्स में स्थानिय भार्षाओं को प्रोसान देने की जरूत है इसे देश के सामाने नागरिकों का न्याई प्रणाली में भरोसा बड़ेगा वो उससे जुड़ा हुआ महसूस करेगा